नमस्कार, आप देख रहे हैं InKhabar. corona के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इसी बीच Chhattisgarh में corona से मरने वालों के शवों को कूड़े की गाड़ी में ले जाने का मामला सामने आया है। वहां से कुछ तस्वीरें सामने आई है जिसमें दिख रहा है कि पीपीई किट पहने कुछ लोग श्मशान घाट में कूड़ा गाड़ी से शवों को उतार रहे हैं। मामला राज्य के राजनांदगांव जिले का है। खबर के मुताबिक राजनांदगांव जिला मुख्यालय से 25 किलोमीटर दूर स्थित डोंगर गांव में corona पीड़ित दो सगी बहनों समेत तीन लोगों की मौत हो गई। इन तीन मौतों के अलावा डोंगरगांव के ही सरकारी अस्पताल में एक corona पीड़ित व्यक्ति अपनी जान गंवा बैठा। वहीं मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी ने पुष्टि की कि COVID के मरीजों का ऑक्सीजन लेवल बहुत कम था, इसलिए मौत हो गई। नगर पंचायत के कचरा फेंकने वाले वाहन से इन शवों को शमशान ले जाया जा रहा है। खबर के मुताबिक जब इस बारे में सीएमओ से पूछा गया तो उनका जवाब था कि शवों को ले जाने के लिए गाड़ी की व्यवस्था करना नगर पंचायत का काम नहीं है। डोंगरगांव के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के बीएमओ ने मामला सामने आने के बाद अपने आप को घर में आइसोलेट कर अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ दिया, जबकि उनकी COVID रिपोर्ट नेगेटिव आई है। रायपुर में मालवाहक ट्रकों को शव वाहन बना दिया गया है। रायपुर के मेकाहारा में इसी तरह शव अंतिम संस्कार के लिए शहर के अलग अलग हिस्सों में ले जाए गए। इलाज के अभाव या देरी से इलाज मिलने की वजह से जिन लोगों की मौत हो रही है, उनके शवों के साथ भी लापरवाही भरी तस्वीरें आ रही हैं। रायपुर में कई दिन से पड़े जिन शवों को अंतिम संस्कार के लिए ले जाया गया, उनमें से कुछ में कीड़े पड़ चुके थे। Chhattisgarh में corona की स्थिति इस समय बहुत भयावह है। रायपुर जिला सबसे अधिक प्रभावित है। यहाँ 100 लोगों की जांच करने पर 50 पॉजिटिव केस मिले हैं। राज्य के 18 जिलों में पाबंदियों के बाद भी प्रदेश की संक्रमण दर लगातार बढ़ रही है। आगे के अपडेट पर रहेगी हमारी नज़र, आप देखते रहिए InKhabar.
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।